एक सो चालीस पॉइंट के आसपास निफ्टी पे आज आपको गैप दाउन दिखेगा इसके अलावा जो शेर कमजोर है वो भी आपको बताता हूँ आई टी की लीडरिशिप के साथ है इन फोसी सबसे ज्यादा चार परसेंट डॉक्टर एडिस एस बेगा इन तीनों पर कहिन इसमें फाइट कर सकता है क्योंकि उसके पास डिक्लाइंस के तदाद बहुत ज़्यादा नहीं है दूसरी इंपॉर्टेंट बात कि मार्केट के बास सपोर्ट अभी भी बरकरार है जैसे 44,000 बैंक निफ्टी का बचा इन फेक्ट चावालिज नी 44,300 वाला सपोर्ट भी है तो पूली तरह से गया नहीं दूसरा निफ्टी के बास अभी उननीच ज़्यार चेसो चेसो पचास वाले रेंज बरकरार है तो बाजार ने डैमेज तो किया अपने आईटी की वज़े से बट उतना नहीं जितना लग रहा और सुबह से यहीं डिसकेशन भी कर रहे हैं हमक के अपकरी पोने तीन परसेंट रह गई है इसको नूटिस कीजेगा दूसरा अभी और आईटी कंपनीज पर क्या प्रेशर आ रहा है ऐसा बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा जैसे विप्रोर अगर आप टीस को भी काउंट करें टेक महंद्रा को भी काउंट करें तो परसेंटेज में गिरावट मातर एक एक परसेंट की है इस से ज़्यादा नहीं है और अब यह आप अडवांस देख पा रहे हैं और अडवांस डिकलाइन तो थोड़ा सा एक हजार का नंबर आपको आपको आई टीस तो बकादा अब हरे निशान में भी आ गया तो कल अ आपने नंबर का इंपट कली कर दिया थे महीं हो सकता है इंफोसीज भी चैकरें अपने नंबर का इंपाहजया कली कुर आपको एक रिद्स मिल सकता है वापीस से आज और शेर कॉन से कमजोर है उसमें डॉक्टर रेडीज है कबर आपको पता है इन में 483 इश्यू हुआ है जो तेजी वाले स्टॉक से उसमें आप यकीन नहीं मानेंगे टॉक 50 में से सबसे उपर सबसे उपर से उपर सबसे और दूसरा शेर ही रोमटकॉप तीसरा है मारूती चौथा है और पांचवा टीज़ भी हो गया तो बजार ने अपनी जो रिकवरी एक थर्टी फॉर्टी पॉइंट्स की जटके में कर लिए और आप देख पा रहे होंगे अब डिक्लाइन फिर से आपकी स्क्रीन पर आएगा निफ्टी 50 के अंदर अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको गेल आज हमने दिया ट्रेंट जोमेटो चोला मंडलम जैसे चलते हो दिखरें यह आप देखें सबसे उपर भी आईटी कंपनी और सबसे नीचे भी आईटी कंपनी है एसल टे देखेंगे तो रिकवरी इतनी फास्ट है कि निफ्टी 100 पॉइंट के भी नीचे आगया अपनी गिरावट को खतम करने में तो एक अच्छा साइन है मार्केट एब्सॉब करने वाला यह आपको अपनी स्क्रीन पर दिख रहा है महमान तेयार है आपको ट्रेडिंग कॉल्स आई टी के सारे स्व्ट नीचे नहीं के मिकशाप आपको लेक्षिप के ताटा एलेग्जी जैसे कांटर इस ओन में मूफ दिख रहे है थोड़ी सी क्योंकि आज सारी सेक्ट्रेस सेमें गरावट है और सबसे कम गरावर जन फेससे हैं उसमें ऑटो जैसे स्फेसे हैं ऑसमे metals के stocks आपको clearly दिख रहे है stale जैसे stocks, jindal, steel and power reality index इतना चल चुका था वहाँ अच्छी profit booking दिख रही है godrish property जैसे stock पे आपको यहाँ पर profit booking दिख रही है gas की भी कुछ counters चले है IGL जैसे और new age stock में delivery जैसे stocks में भी आपको थोड़ी profit booking दिख रही है तो लेकिन क्या recovery कोई attempt होगी Bazaar देके थोड़ा recover हुआ है खुलने के बाद से वो इसलिए हुआ क्योंकि IT उतना निखटा Infosys का EDR है overseas market में 7% नीचे था लेकिन भाव यह 7% नीचे था Infosys 4% नीचे खुलके क्योंकि shorts थे in the system यह देखना होगा कि फ्रेश बाइंग आ रही है हमांग तो कह रहे थे लेना चाहिए TCS को ठीक है लेकिन मेरा यह व्यू है कि बजार बहुत शॉर्ट था बजार आईटी के उपर अल्रेडी थोड़ा लास्ट दो दिन के अंदर तो जब शॉर्ट था उन थोड़ा सा कवर रुके शायद रुका है रेस्ट दे डे में क्या होता है यह देखना होगा TCS हिमांग का पिक बाइंडी बुला था अल्रेडी हरे निशान में आ गया